Let's start our class, class 6, subject, English, text. Previous lecture में हमने आपको chapter 4 explain कर दिया था और chapter 4 में आपका एक poem दिया हुआ है, Beauty. इस poem को E.A. Suri ने write किया है, इसके poet का ने में E.A. Suri. तो इसमें E.A. Suri ने इस poem में आपको बताया है कि Beauty क्या होता है? What is beauty? Try to describe what beauty is or list some of things or person you think are beautiful. आप लोग क्या करेंगे? Beauty क्या होता है? इसको describe करने का practice करेंगे और आप उन things या persons का list बनाएंगे जिनको आप beautiful मानते हैं. Now, let us read a poem on beauty. अब beauty पे write इस poem को हम लोग क्या करेंगे? Read करेंगे. तो आईए poem को read करते हैं और देखते हैं कि इस poem में poet ने क्या बताया है? Beauty is seen in the sunlight, the trees, the birds, corn growing and people working or dancing for their harvest. Beauty को sunlight में, trees में, birds में, growing, burn में, work करते हुए people में और अपनी harvest के time dance करते हुए persons में beauty को क्या किया जा सकता है? और harvesting के time जब people क्या करते हैं, dance करते हुए दिखाई रहते हैं तो वो भी कितना beautiful लगते हैं आप लोग होते हो कि कितने beautiful लग रहा हैं तो next paragraph में देखिए आपको बताया गया है कि beauty को कहां पे सुना जा सकता है? Beauty is heard in the night, wind sighing, rain falling, or singer chanting anything in earnest. Beauty को night में, wind में, जब wind क्या होता है, blow करता है, यानि कि हवा जब बैती है तब rain falling, जब बारिश की बूंदे, अर्थ पी क्या होती है, गिरती है, तो उसमें और जब singers मस्त हो कि क्या करते हैं, किसी song को गाते हैं, तो उनकी voice में, और आप लोग क्या कर सकते हैं, beauty को सुना जा सकता है, anything in earnest, और सभी all things में हम लोग silently, carefully beauty को क्या कर सकते हैं, शुन सकते हैं, here कर सकते हैं, beauty is in yourself, good dates, happy thoughts, that repeat themselves, in your dreams, in your work and even in your rest, beauty, कहां भी होती है, beauty आपके अंदर, आपके मन में होती है, आपके good works में होती है, आपके good thoughts में होती है, जो आपके dream में, आपके work में और यहां तक कि जब आप rest कर रहे होती हैं, तो वहां भी beauty जो होती है, बार-बार क्या होती है, scene होती है, तो इस शेप्टर में आपको यही बताये गया है कि ब्यूटी होता क्या है तो आज का आपको हमबक है आज आप इस शेप्टर को रीड करेंगे ब्यूटी कोम को रीड करेंगे और इसको लर्न भी करेंगे आज का आपका धुर्स यहीं भी over होता है Thank you